तो यार आज की वीडियो हमारी होने वाली है Forex Market से related इस पे यार मैं सोच रहा हूँ तीन से चार वीडियो आप सभी के साथ share करूँ आने वाले 15-20 या मतलब एक महिना मा लीजे तो उसमें मैं क्या बताऊँगा जो पहला वीडियो तक मैं आपको प्रॉपर जो प्रॉफिट बना के भी दिखाऊँगा कि आप इस तरह से प्रॉफिट बना सकते हैं तो आज हम यहाँ पर शुरू कर रहे हैं कि Forex Market का जो बेसिक होता है ठीक है पहली वीडियो अभी हमारी यह होने वाली है और आगे तो मैं आपको बताऊंगा ही तो यहाँ पर हम जानते हैं पहले Forex Market मतलब क्या होता है देखे Forex Market को आप कई नामों से जानते हैं मतलब सुने होंगे ऐसा जैसे कि Forex Market होता है कुछ लोग याफियक्स Market इसको बोलते हैं कुछ लोग जो है कि Currency Market बोलते हैं कुछ आपको सुनने को मिलेगा Foreign Exchange Market मतलब देखे जो Forex होता है वो दो वर्ट से मिलगे बनाता है पहला जो होता है वो Forex यानि Foreign दूसरा होता है एक्चेंज ठीक है तो इसमें आप Confuse मत होएगा तीन चार नामों से मतलब बेसिकली इसको हम जानते हैं तो हम उसका जो है कि उस Forex Market में हम करते हैं Forex के ट्रेडिंग मतलब देखे जो भी Country होती है सबकी अलग-अलग मुद्राय होती है मतलब अपना-अलग-अलग currency होता है जिसे इंडिया के मैं बात करूं तो आइनार होता है अमेरिका का जो है यूएश डॉलर होता है यूरो होता है JPY मतलब जापान का जो है कि JPY currency होती है Chinese yen होता है मतलब ठीक है Pound होता है London का मतलब इंगलेंड का तो इस तरह से जो है कि अलग-अलग currency होती है सभी country की तो वहाँ भी का उता है सब की अलग-अलग value होती है जिसे अभी मैं dollar और रूपया का अगर मैं compare करूं तो अभी 80 रूपय चलता है कभी 80-82 तक चला गया था कभी 80 रूपय हो जाता है तो यहाँ पे आप देखेंगे तो value जो होती है अब down होती रहती है तो इसके बहुत सारे factors होते है वो मैं भी इस वीडियो में cover नहीं करूंगा कि मतलब किन-किन region से जो है कि यह जो value होती है आइनार मतलब या फिर dollar के है ना तो इसकी value उपर नीचे क्यों होती है तो इसको मैं बाद में आपको बताऊंगा तो इहीं हम करते हैं trading मतलब एक currency क्योंकि यह currency market भी है इसको हम कहते है तो हम यहाँ पे currency to currency मतलब trade करते है ठीक है जैसे कि मान के चलिए अभी एक dollar के rate अभी 80 रूपए चल ला है तो हम क्या करेंगा 80 रूपए पे करके एक dollar खरी देंगे जब इसका rate बढ़ जागे 80 रूपए हो जाएगा तो हम क्या करेंगा उसको हम उस time अगर हम बेच देंगे तो हमें 2 रूपए का profit हो जाता है लेकिन इसमें जो होता कि fluctuation बहुत ही कम होता है आप देखते होंगे कुछ पैसे बढ़ है हमने यहाँ पे sell कर दिया तो basically इसमें भी future trading के तरह हम trade करते है मतलब पहले buy करके sell करते है फिर sell करके buy करते है वो basic funda वही है trading इसमें जो हम forex में करते है तो अब आप लोग यहाँ पे बोलेंगे मतलब जब fluctuation होता ही नहीं मतलब कुछ पैसों में परड़े में अगर देखें कि परड़े तो कुछ पैसों में यहाँ पर up down up down होता है तो इसमें मतलब profit बनेगा कैसे तो इसमें देखें जो leverage मिलता है वो leverage काफी ज़ादा होता है अगर आप crypto में कर रहे होते हैं तो आपको 200 गुना maximum आपको leverage मिलता है अगर आप इस टॉक में जाएंगे तो 4-6-10 गुना तक आपको maximum leverage मिलता है लेकिन अगर आप Forex में करते हैं तो आपको जो कि 500 यक्स से लेके 1000 यक्स तक आपको जो है कि leverage मिल जाता है तो जड़ा सा मामूली सा fluctuation पर भी जो है कि आपको बहुत ज़्यादा profit हो जाता है और Forex trading को मतलब आप जो है कि 25-50 डॉलर से भी अपना शुरू कर सकते हैं आप और अगर आप जिसे की stock में करते हैं तो उसमें अगर आप future trading करना चाहते हैं कर सकते हैं चलिए तो थोड़ा सा sideways वाली बात हो गई है ना तो हम यहां भी बात करें Forex की देखें जो Forex market होता है वह बेसिकली मतलब किसी एक company की दौरा कंट्रोल नहीं किया जाता है कि मतलब कोई एक company हो पूरा worldwide उसी को मतलब एक control body हो एक होती है तो उस तरह कि यहां पर कोई चीन मतलब नहीं होता है यहां पर मुख्यता जो नक चार हम pillars कह सकते हैं जिनको कि Forex market जिनके दौरा पूरा जोई चलाया जाता है रन किया जाता है जैसे में कि आपके आते इंडिविजुल इनिवेश्टर होते हैं जैसे हम और आप होते हैं ट्रेडिंग करते हैं उसमें कुछ fund deposit करके अपना ट्रेडिंग करते हैं या थोड़ा बहुत investment कर देते हैं तो एक तो यह हो गए दूसरे जो होते हैं वो है कि multinational corporation वाले होते हैं तीसरे अगर मैं बात करूं तो वहां पर आपके आ जाते हैं इसे की central banks या फिर governments होते हैं तीसरा पॉइंट से हो गया चौथा जो होता है कि hedge fund investment and management तो यह मुक्रत है मतलब चार pillars होता है जिनके दौरा मार्क market run किया जाता है और यह जो market होता ना इतना ज्यादा बड़ा होता है अगर इसके per day हम transaction या फिर जो value माता है जितना trading होता है अगर हम बात करें तो 6.6 trillion होता है और अगर crypto का आप देख लिए पूरा market capital मतलब crypto में जुतना bitcoin ethereum दुनिया वर के जितने भी coin है सबका पूरा market capital अ जाए तो एक trillion भी नहीं है लेकिन forex market इतना बड़ा है कि आप समझें कि 6.6 trillion की trading रोज होती है crypto का मतलब एक trillion भी market cap नहीं है लेकिन यहाँ पे 6.6 trillion daily का कारूबार होता है buy sale मतलब trading होती है volume इतना चरनेट होता है इसके आगर तो मतलब stock market भी मतलब नहीं टिक पाता है समझ ग market में जो है कि trading जब भी आप करने जाएंगा तो वहां आपको 2 currency का pair मिलेगा वैसे तो हर जग आपको 2 currency का pair मिलता है जैसे कि अगर आप crypto में कर रहे होते हैं न मतलब वहां पर एक pair होता है जैसे कि मालना चलते है BTC USDT का pair हो गया Ethereum USDT का pair हो गया तो वहां पर 2 pair होता है तो 2 pair यहां भी same होता है यहां मतलब 2 currency चाहिए होती है जैसे कि एक आपका Euro हो गया दूसरा USD हो गया ठीक है या फिर अगर आप Indian market में Forex trading करना चाहते हैं तो यहां पर INR का pair आपको मिलेगा जो कि मैं आपको बता हूँ जिसे कि अगर इंडिया में अगर ट्रेडिंग करना चाहते हैं मतलब Forex की तो यह जो एक्षेंजेस हैं यह न सब आपको मतलब अबलेवल कराते हैं जो 4-5 currency होता है मतलब Euro INR का pair आपको मिलेगा USD INR का pair मिलेगा ठीक है या फिर JPY या जापानी जो currency होती JPY INR का pair मिलेगा तो इन सब में ही आप एंजल ब्रोकिंग हो गया जिरोद हो गया इन सब पर भी आप Forex trading कर सकते हैं लेकिन इनका जो timing होता है वो Monday to Friday वो तो रहता ही है लेकिन सुबह 9 बज़े से 5 बज़े तक मतलब 8 घंडे का ही होता है लेकिन अगर आप International Forex की बात करेंगे यह तो मतलब कुछ भी नहीं है इंडियन मार्किट की मैं बात करूं जो Forex trading यहां पर जितने भी ब्रोकर्स यहां पर आपको अबलेबल कराते हैं अगर आप International की मैं बात करूं तो पूरा 24 घंटे वो चलता रहता है है तो बेस्ट होता है कि अगर आप किसी ऐसे प्लेटफार्म को चूच करते हैं जहां पर कि मतलब आपको पूरा 24 घंटे का टाइम मिलता है मतलब सटर्डे और संडे को आप छोड़ देजिए तो मंडे टू फ्राइडे पूरा 24 घंटे का आपके पास टाइम होता है आप ट्रेडिंग करके प्राफिट बना सकते हैं किनी दो करंसियों के पेर के बीच मैं आपको ट क्रिप्टो में करते हैं जैसे कि बिट्कॉइन होता है बीटीसी आगे होता है यूश्डिटी ठीक है तो उसका मतलब यह होता है जो यानि बीटीसी आगे है वो होती है बेस करेंसी ठीक है जो सेकेंड नंबर पर जो क्वाइन आता है यूश्डिटी वो भी तो एक क्रिप् यूज्टि जो सेकेंड नंबर हैं यूजडिटि आप 16500 उजडिटि खर्च करेंगे तो आप एक बिट्कॉइन वाइक करेंगे क्लियर होगा जिसे कि जो आगे वाली करेंसी होते BTC अगर आप वह वाइक करेंगे जो पीछे जो second number पे आती है आप यहाँ screen पे देख पा रहे हैं तो वो आप payment करते हैं जितना उसका price चलना होता है जिससे अगर मैं यहाँ पे वही चीज़ मैं बात करूँ euro, USD के आगे अगर आप forex trading करने जाएंगे तो eur, USD लिखा होगा उसके आगे 1.03, 1.45 जितना भी हो ठीक है, इतना price लिखा होता है तो उसका मतलब यह होता है एक euro जो पहले नमबर पे आगर आपको खरीदना है तो जितना वहाँ पे price चलना है 1.03 उतना USD जो दूसरे नमबर पे वो आपको पे करना पड़ेगा तब आप 1 euro खरीद पाएंगे अगर जिसे कि USD आईनार लिखा हुआ है तो उसका आगे लिखा होगा कि 80 रुपए चलना है यानि एक USD बाई करने के लिए आपको 80 रुपए पे करने पड़ेगा 80 आईनार आपको देना पड़ेगा तो हम वहाँ पे जो पहले नमबर बाता है वो base currency होती है मतलब वो खरीदी जाती है या फिर बेची जाती है मतलब उसके बदले आपको क्या देना लेना पड़ता है जो second number पे होता है वो quote होता है quote currency उसको हम यहाँ पे बोलते है और crypto में अगर आप trading करते हैं तो मतलब कितना भी crypto आप buy करिए, sell करिए लेकिन यहाँ पे अगर आपको forex में करना है trading तो यहाँ आपको lot चलता है मतलब एक standard lot की जो value होगी वो एक लाख डॉलर होती है ठीक है ऐसा नहीं कि आप पहुंचिए और एक डॉलर आप खरिल दीजिए, दो डॉलर खरिल दीजिए या फिर euro खरिल दीजिए, दो चार यूरो ऐसे नहीं आपको करना होगा इसमें आपको lot मतलब minimum जो lot होता है उतना आपको करना ही पड़ेगा जैसे कि एक standard lot की में बात करूँ जिसकी value है एक लाख डॉलर की ठीक है उसको हम one से रिप्रेजेंड करते हैं उसको हम standard lot बोलते हैं इससे छोटा lot की में बात करूँ तो होता है कि mini lot जो mini, एक mini lot जो होता है वो 10 या डॉलर के बराबर होता है उसकी value और उसको हम represent करते हैं 0.1 से, ठीक है इससे भी छोटा lot होता है वो होता है 1000 डॉलर का वो होता है micro lot जिसको हम represent करते हैं 0.01 से यानि अगर आपको 1000 डॉलर के बराबर कोई currency बाइक करनी होगी तो वहाँ आपको लिखना होगा 0.01 अगर आपको 2000 के बराबर कोई currency अगर 10,000 डॉलर आपको करना होगा तो 0.1 आपको लिखना पड़ेगा मतलब आप जो है mini lot पे जाना होगा आपको इस लॉलर के clear होगा सबसे छोटा lot भी यहाँ पे होता है 100 डॉलर का जिसको हम nano lot बोलते हैं उसको हम represent करते हैं 0.001 से अभी मैं आपको जब next वाली वीडियो में समझाने लगूँगा तो और आपको अच्छे से सारी चीज़े clear हो जाएंगे यहाँ पे तो यह आपको minimum जो छोटा lot होता है उससे बड़ा उससे बड़ा एक lot आपको trade लेना पड़ेगा ठीक है minimum देखे अब यहाँ पे बात आती है कि आपको यह forex trading अगर करना है तो आपको कहां करना चाहिए एक तो जिसे कि जो यह नसी ब्यासी जो नेशनली स्टाउक इन सबके मतलब जो ब्रोकर्स होते हैं जिसे मैं आपको यहां पर recommend कर रहा हूं मैं आपको आने वाले वीडियो में भी उसी के बारे में बताऊंगा जो कि मैं पर्सनली यूज भी करता हूं मतलब दो तीन सालों समय एक है फर्स टाइम एकाउंट बनाएंगे जितना आप डिपॉजिट करेंगे उसका 100% मतलब अगर आपने वहां पे 100 डॉलर डिपॉजिट किया तो आपको 200 डॉलर के बराबर का fund वहां पे डिपॉजिट हो जाएगा मतलब 100 डॉलर का आपको बोनस मिलेगा तो आप उसको कर प्रेडिंग कैसे करना प्राफिट कैसे बनाना है वह मैं आपको यहां पर बता देता हूं मैं दिखा देता हूं बता क्या है ठीक है तो यहां पर अपना मुबाइल वाइलान कर लेता हूं यहां पर आप देखेंगे ओक्टाएफेक्स का दो अप्लिकेशन है एक तो ओक्टाएफेक्स कॉपी ट्रेडिंग है मैं कॉपी ट्रेडिंग भी आपको आने वाले टाइम में सिखाऊंगा अभी यहां पर ओक्टाएफेक्स का जो ट्रेडिंग अप्लिकेशन है मेन अप्ल लोट कर लेंगे ना देखें यहां पर जैसे दिया ओक्टा एफेक्स ट्रेडिंग लेसंस ठीक है यहां पर आपको मतलब बहुत ही बारीकी बारीकी चीज़े आपको सीखनों मिल जाएंगे इसको अगर आपको करना हो तो इसको कर लिजेगा अभी मैं आपको इसके फीचर्स जो भी मैं आपको दिखा देता हूं कैसे कैसे आपको सारी चीज़े करनी होती है यहां पर आपको देखें सबसे पहले जब भी आपको ट्रेडिंग करना होगा ना तो यहां आप डेमो एकाउंट एक बनाईएगा उसमें क्या हो था जिससे यहां पर यहां पर आपको मिल ज आपको जो है कि one ratio five मतलब 500 यापको leverage मिल जाएगा balance आप कित्ता रखना चाहते है मतलब 5000-10,000 डॉलर जितना भी आपको करना हो तो यहाँ 5000 डॉलर मतलब आपके demo account में आ जाएगा उसी से आप trade करना पहले आपको trade सीखना है थोड़ा प्रेक्टिस वगर करना उसके बाद जब लगे कि हाँ थोड़ा देखे कुल मिला कि होता कि जो मैं आपको चार्ट पैटर्न अभी मैंने वीडियो में बताया था कि जो टेक्निकल एनाल्सिस होता है जिसे चार्ट वगर आपको रीड़ करना मतलब मिला कि government सीखना आपको बात में समझ में आगए क्या आपको सिखाना चाहरा था कि मतलब एक क्रियेट लिकर्ट पर यहां पर देखेंगे तो यहां पर कर लेना है तो यहां अगर आप देखेंगे तो आपका इस बाष्टीन कर option आपको यहाँ पर मिल जाएगा ठीक है ट्रेड पर आप जाएंगे अब देखें यहाँ पर Octafx पर आप जो है ना कि crypto में भी trading कर सकते हैं मतलब 30 crypto आपको यहाँ पर मिलते हैं crypto में आप जिसे bitcoin, ethereum, dogecoin यह सब सारे आपको crypto यहाँ पर मिल जाते हैं इसमें भी आप trade कर सकते हैं और सबसे अच्छी यह बात है कि आपको यहाँ पर 30% tax नहीं देना है मतलब आप जो है कि other income source मतलब दिखा के आप ITR file करके दे दीजेगा टेक्स से आप यहाँ पर बच जाएंगा अगर आप यहाँ पर करते हैं तो देखे कैसे करना होगा यहाँ मैं यहाँ डेमो का उप्शन में जाता हूँ और यहाँ पर trade का उप्शन में चला गया अब आपको जो है अरे क्या हो गया यार डेमो आजा चलो यहाँ पर देखी आ गया अब देखे यहाँ पर आपको फॉरेक्स मिल गया यहाँ पर क्रिप्टो मिल जाता है और आगे जाएंगे lot size जो मैं आपको बता रहा था one यहाँ पे one लिखा हुआ तो इसका मतलब होता है कि एक लाख डॉलर के बराबर आप यहाँ पे trade करने जा रहा है हलांकि आपको 500 एक्स का leverage मिलता है तो आपका fund बहुत ही कम लगेगा यहाँ ठीक है तो यह सब आपको भी आने वाली वीडियो में समझाओंगा फिलाल मैं आपको यहाँ फ्यूचर्स दिखा रहा हूँ ठीक है यह तो आप यहाँ पे demo से आप शुरू कर सकते हैं जित्ता आपको profit होगा जैसे अभी मैं यहाँ दिखा देता हूँ और चलो यार हो जाए तो यहाँ पर जो है कि मैं lot size कम करता हूँ यहाँ पर 0.01 करता हूँ चलो यह होगया अभी मैं buy कर लेता हूँ तो यहाँ पर इत्ते सारे देखे मेरे order लग चुके है हालां कि मेरा भी यहाँ पर minus होने चला है तो इसको आपको नज अगर यहाँ पर आपको मिल जाता है अब देखे यहाँ आप डिपॉजिट कैसे कर सकते हैं डिपॉजिट कॉप्सन पर जाना है डिपॉजिट आप बिट्कॉइन में कर सकते हैं डोजी कॉइन में कर सकते हैं इंडियन बैंक मतलब बैंक के थूर आपको मिल जाता है ठीक है TRC 20 क्रिप्टो के थूँ और यहां पर इंडिया से बाहर भी है तो यहां पर इन सब चीजों का यूज करके आप मस्टर कार्ट भी है मतलब deposit की जो फैसल्टी है मतलब काफी जाद आपको यहां पर मिल जाती है ना तो इन सब चीजों का आपको यूज करना है इंटर्नल ट्रांसफर अगर आप करते हैं तो मतलब इसमें जो है कि फ्री में आपका पैसा मतलब OctaFX वाले एकाउंट में चला जाएगा पैसे उसे कटेंग नहीं और यहां पर विडॉल के आप जाके जो है कि आप TRC20 में बिटॉल ले सकते हैं बैंक में ले सकते हैं इथेरियम कोई में लाइट कोई में है ना तो आसानी के साथ आप यहां पर डिपॉजित और बिटॉल भी कर सकते हैं जो की बहुत ही जबर्चस फीचर है आप जैसे कि अगर आपको UPI से करना हूं मैं आपको UPI से जिसे की मिनिमुम में आपको यहां पर 1500 हो है जिसके मैं आपको यहां पर 3000 करके दिखा देता हूं कैसे आपको डिपॉजित करना है यह वर्चुल पेमेंट आइडी मैं यहां पर डाल देता हूं और इस्टेट इस्टेट सब पोस्टल कोड वगर ठोड़ा डालना प्रोमोड दिया हूँ जो कि मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा वह प्रोमोड आप डालेंगे ना तो आपको 100 परसंट का बोनस यहां पर मिल जाएगा ठीक है यह आपको यहां पे कर लेना है तो यहां पर एतने सारे फीचर मिल जाते हैं और यहां पर रियल जिसे कि यहाँ पर मैं trade पर जाता हूँ और यह 4x में चला जाता हूँ तो यहाँ पर देखे यूरो यूषडी लिखा हुआ है ना ठीक है यह आपका यूरो आपका base currency होता है और यूषडी आपका यहां पे अगर आप देखेंगे तो 1.03933 है ठीक है तो यहां पे कितना चेंज होगा जो पीप होदा point in percentage point के बाद जो four digit होंगे तो four वाला जो last वाला जो रहेगा जितना point उपर नीचे होगा जिसे अगर आपने एक standard lot के यहां पे trade लगाया हुआ है तो अगर एक point उपर जाएगा तो आपका 10 डॉल का profit होगा एक point नीचे एगा तो 10 डॉल का आपका loss होगा यह सब सारे जिए मैं आपको second वीडियो में cover करके बताऊंगा ठीक है दोस्तों तो आप इसको जो है कि आपना sign up कर लिजए को आने वाली वीडियो में सेकेंड वाली जो वीडियो के analysis और जो कुछ technical terms है वो मैं आपको सिखाऊंगा क्यूंकि अभी आपको यहां पर यूज करना होगा यह अम्टी 5 यह अम्टी 4 पर भी आपको trade कैसे करना है वो सब सारी चीज़े में आपको यहां पर सिखाने वाला ह सकते हैं ठीक है वो आपको मैं सिखा दूंगा guarantee मतलब इतनी आसान language में आपको मैं सिखाऊंगा कि आप एक दम मस्त हो जाएंगे मतलब उतनी बारिक चीजों को कोई और नहीं बता पाएगा जितना मैं आपको यहां पर बताऊंगा आने वाले टाइम में तो आप भी like और subscribe क करके रखें दोस्तों मिलता है फिर एन अदर टॉप एक साल नक्षी वीडियो में तब तक के लिए बाबाई एंड टेक केर